कस्बे के उपखंड कार्यालय पर बुधवार को एक दर्जन से अधिक गांवों के किसानों ने आवारा पशुओं से फसल बर्बाद होने बाबत नायब तहसीलदार कमल पंचोरी को उपखंड अधिकारी का नाम ज्ञापन दिया। ज्ञापन में काश्तकारों ने बताया कि निभोर, महाराजावास, बिजोरावास, गुड्डिया, अनपुरा, कोराना, लक्षीवास, हमिदपुर सहित करीब डेढ़ दर्जन गांवों में आवारा पशु फसल को बर्बाद कर रहे हैं। आवारा पशुओं की तरफ से खेतों में फसल को नुकसान करने व फसल की चराई किए जाने को लेकर किसानों में आक्रोश बना हुआ है। इन पशुओं को सरिस्का अभ्यारण्य या गौशाला में भेजा जाए ताकि किसानों की मेहनत से तैयार की हुई फसल बच सके, अन्यथा अनाज के लिए वंचित रहना पड़ेगा। ग्रामीणों ने बताया कि निभोर पुलिस चौकी की तरफ से व अन्य जगहों से आवारा पशुओं एवं गौवंश को गाड़ियों व ट्रकों में भरकर निभोर के जंगल में छोड़ दिया जाता है, जो करीब 250 से 300 की संख्या आवारा पशु विभिन्न गांवों में फसलों को नुकसान पहुंचा रहे है। खेतों में चारों तरफ तारबंदी करने के बावजूद भी पशु तारबंदी को तोड़कर खेतों में घुस जाते हैं और किसानों की तरफ से पशुओं को खेतों से भगाने पर वापस किसानों को मारने के लिए दौड़ते हैं, जिससे किसानों की जान को भी खतरा है। इस प्रकार किसानों ने प्रशासन से समय पर आवारा पशुओं का उचित प्रबंध करने की मांग की है। तत्काल रूप से उचित कार्यवाही नहीं होने पर किसानों ने एकजुट होकर धरना प्रदर्शन करने की चेतावनी दी।
सुनी कोई तो जो है पुलिस चौकी वाले।
ये गायें ये गायें आई हैं जो पकड़ी जाती हैं, उन गायों को यहाँ छुड़वा दिया जाता है। जितनी भी गायें ये ट्रैक्टर ट्रक वर्क पकड़ते हैं, ये सारी गायें यहाँ छुटवाई जाती हैं। इसलिए ये जंगल है, इस जंगल में लाकर इकट्ठी कर दी जाती है और जंगल के चारों तरफ जितने भी गांव हैं उनकी फसल को ये बर्बाद कर रही है।